नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। एनसीपी नेता Nawab Malik NCB officer Sameer Wankhede को घेरने के चक्कर में अब चारों तरफ से घिर चुके हैं। Nawab Malik पर मानहानि का केस दर्ज करेगा sameer wankhede का परिवार, ये उनकी तरफ से कहा गया है। उन्होंने कहा है कि जो आरोप लगाए गए हैं उसको लेकर कोर्ट भी जाना पड़े तो उसके लिए वो तैयार हैं। लेकिन आपको बता दें, Mumbai के ओशिवारा पुलिस स्टेशन में sameer wankhede के परिवार ने Nawab Malik के खिलाफ एक एफआईआर भी दर्ज कराई है। वहीं इसी बीच BJP के महासचिव कैलाश विजयवर्गीय ने sameer wankhede का समर्थन करते हुए एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि Maharashtra के मंत्रियों पर अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम का प्रभाव है, यानी उनका हाथ उनके ऊपर है, साफ तौर पर यह कहा गया है। तो किस तरीके से एनसीपी नेता Nawab Malik sameer wankhede के परिवार को निशाना बना रहे हैं, ये लगातार उनके ट्वीट साफ तौर पर बयां कर रहे हैं। लेकिन अब एक बार फिर sameer wankhede के परिवार की ओर से उनके पिता ज्ञानदेव वानखेड़े और उनकी पत्नी क्रांति वानखेड़े ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए Nawab Malik के इस फर्जीवाड़े की पोल खोली है। sameer wankhede के पिता ने यह कहा है कि हम जीवन के खतरों का सामना करते हैं, लेकिन Nawab Malik एक प्रभावशाली शख्सियत है और रावण की तरह है। उनके 10 हाथ 10 मुंह पैसा है, कुछ भी कर सकता है और मैं दलित हूं, मेरा बेटा मुस्लिम कैसे हो सकता है? ये सवाल उन्होंने Nawab Malik से किया है, जो लगातार ये कह रहे हैं कि दरअसल sameer wankhede मुस्लिम थे, लेकिन उन्होंने, अ, इस नौकरी को पाने के लिए ये दलित कार्ड खेला है। ये तमाम आरोप उनकी तरफ से लगाए गए हैं और जिस तरीके से लगातार एनसीबी के जोनल डायरेक्टर sameer wankhede पर Nawab Malik तमाम आरोप लगा रहे हैं, तमाम पर्सनल अटैक उन पर किए जा रहे हैं, उसको लेकर अब sameer wankhede की पत्नी ने भी Nawab Malik पर निशाना साधा और कहा कि Nawab Malik ने sameer wankhede को कुर्सी से हटाने की सार्वजनिक घोषणा की थी। ये पूरी तरीके से गुंडागर्दी है। वो जाहिर तौर पर चाहते हैं कि sameer wankhede इस कुर्सी पर ना रहें, ये जांच ना चले और उनका दामाद बेगुनाह होकर इस पूरे ड्रग मामले से छूट जाए। मकसद यही है और यही वजह है कि Nawab Malik लगातार इस तरीके के हथकंडे अपना रहे हैं, इस तरीके का झूठ पेश कर रहे हैं। आपको बता दें, Nawab Malik ने पहले एक अधिकारी, एनसीबी के अधिकारी का एक लेटर शेयर किया था, जिसमें उन्होंने ये दावा किया था कि ये जो लेटर है उन्होंने एनसीबी के अधिकारी ने उन्हें सौंपा है और 26 आरोप उन्होंने sameer wankhede पर लगाए थे। लेकिन उसके बाद एक बार फिर एक निकाहनामा जो है वो उनकी तरफ से जारी किया गया है और ये कहा गया है कि sameer wankhede ने निकाह किया था और वो मुस्लिम है। ये दरअसल इस पूरे आरोप को सच साबित करने की कोशिश Nawab Malik की ओर से की गई, लेकिन अब sameer wankhede के परिवार की ओर से उनकी पत्नी क्रांति वानखेड़े ने ही इस निकाहनामा को लेकर जवाब दिया है। उन्होंने कहा है कि निकाहनामा बिल्कुल सही है, निकाह हुआ, लेकिन sameer wankhede ने कानूनी तौर पर अपना धर्म जाति नहीं बदली। ये सिर्फ एक औपचारिकता थी क्योंकि उनकी जो सास थी वो मुस्लिम थी, यानी sameer wankhede की मां वो मुस्लिम थी। ये साफ तौर पर sameer wankhede के परिवार की ओर से पहले भी जानकारी दी गई है और उनकी खुशी के लिए ये निकाह हुआ था। और Nawab Malik द्वारा जो, अ, सब कुछ साझा किया जा रहा है, फिर चाहे वो जन्म प्रमाण पत्र हो, वो पूरी तरीके से गलत है। उन्होंने ये कहा है कि हमारी जो पर्सनल, अ, फोटोज हैं वो दरअसल साझा करके Nawab Malik अपने संवैधानिक शपथ के खिलाफ काम कर रहे हैं, अपने पद का दुरुपयोग कर रहे हैं। हम उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे और Mumbai के ओशिवारा पुलिस स्टेशन में एक एफआईआर Nawab Malik पर दर्ज कर ली गई है। उनका एक ही मकसद है sameer wankhede को पद से हटाना ताकि उनके दामाद को बचाया जा सके। तो साफ तौर पर Nawab Malik ये जो कुछ भी कर रहे हैं ये सिर्फ और सिर्फ अपने दामाद को बचाने के लिए एक के बाद एक कार्ड खेले जा रहे हैं। लेकिन sameer wankhede का परिवार सामने है, चूंकि ना सिर्फ एनसीबी के जोनल डायरेक्टर sameer wankhede को इस पूरे मामले में घसीटा जा रहा है, उन पर आरोप लगाए जा रहे हैं, बल्कि जिस तरीके से उन पर निजी हमले किए जा रहे हैं, जिस तरीके से उनके पूरे परिवार की कुंडली Nawab Malik खंगाल रहे हैं, ऐसे में जरूरी है कि सामने आकर उन आरोपों का जवाब दिया जाए, Nawab Malik के इस झूठ की पोल खोली जाए। और यही फिलहाल sameer wankhede के परिवार की ओर से कहा गया है। उनके पिता ज्ञानदेव वानखेड़े ने ये साफ तौर पर कहा है कि वो कभी मुस्लिम थे ही नहीं, वो हिंदू थे, उनका बेटा हिंदू है, उनके पूर्वज तो जो थे वो भी हिंदू थे। तो ऐसे में sameer wankhede मुस्लिम कैसे हो सकते हैं? ये जाहिर तौर पर Nawab Malik का फर्जीवाड़ा है, Nawab Malik रावण है, ये उनकी तरफ से कहा गया है। और जिस तरीके से Nawab Malik की ओर से ये आरोप लगातार लगाए जा रहे हैं कि दरअसल sameer wankhede ने इस नौकरी को पाने के लिए यूपीएससी के एग्जाम में आरक्षण पाने के लिए ये दरअसल, आ, ये कार्ड खेला है। वो पहले मुस्लिम थे, फिर, आ, ये दस्तावेजों में, आ, कहीं ना कहीं, आ, फर्जीवाड़ा हुआ है कि उनकी तरफ से आरोप लगाया गया, लेकिन उस पर उनकी पत्नी की ओर से ये कहा गया है कि चूंकि sameer wankhede एक दलित गरीब परिवार से उठकर उन्होंने यूपीएससी का एग्जाम क्लियर करके वो आईआरएस ऑफिसर बने हैं, वो एनसीबी के जोनल डायरेक्टर बने हैं। यही Nawab Malik जैसे लोगों को हजम नहीं हो रहा है और यही कहीं ना कहीं बौखलाहट है Nawab Malik की, लेकिन उन्होंने Nawab Malik को यह सलाह दी है कि दरअसल समीर खान अपने दामाद को बचाने के लिए वो जितना वक्त sameer wankhede पर पर्सनल अटैक करने में बिता रहे हैं, बेहतर होगा कि अपने दामाद को बचाने के लिए वो कोई दूसरा रास्ता अपनाए। बेहतर होगा अपने दामाद को बचाने के लिए कानूनी प्रक्रिया पर ध्यान दें, उस पर टाइम लगाए, क्योंकि इस रास्ते से उन्हें कुछ भी हासिल होने वाला नहीं है। मुश्किलें और ज्यादा उनकी बढ़ेंगी, क्योंकि एनसीबी की जो जांच टीम है वो अब Nawab Malik के इन आरोपों की जांच करने और जिस तरीके से वसूली का आरोप उन पर लगाए गए हैं उसकी जांच करने के लिए फिलहाल Maharashtra पहुंच चुकी है। लेकिन वहीं आपको बता दें, Nawab Malik जिस तरीके से अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स के जरिए लगातार sameer wankhede पर निशाना साध रहे हैं, उसको लेकर दरअसल Nawab Malik पर कुल अभी तक छह एफआईआर दर्ज हो चुकी हैं। आपको बता दें, चार एफआईआर इसलिए दर्ज हुई हैं क्योंकि उन्होंने sameer wankhede पर ये तमाम गंभीर आरोप लगाए हैं। वहीं दो एफआईआर इसलिए दर्ज हुई है क्योंकि Nawab Malik ने जिस तरीके से यह दलित कार्ड और मुस्लिम कार्ड खेला जा रहा है, सांप्रदायिक माहौल को बिगाड़ने की कोशिश Nawab Malik कर रहे हैं, सांप्रदायिक सौहार्द को बिगाड़ा जा रहा है, यही वजह है कि उन पर यह एफआईआर दर्ज हुई है। कुल छह एफआईआर अभी तक Nawab Malik पर दर्ज हो चुकी है। आपको बता दें, Nawab Malik अब लगातार शिकंजे में फंसते जा रहे हैं और वहीं अब BJP के महासचिव कैलाश विजयवर्गीय की ओर से भी इस पूरे मामले को लेकर एक बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि Nawab Malik की जो छटपटाहट है, शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान को बचाना और कहीं ना कहीं इसी रास्ते से समीर खान जो कि उनके दामाद है उसको बचाने की कोशिश में Nawab Malik लगे हुए हैं। Nawab Malik या Maharashtra सरकार के तमाम मंत्रियों के ऊपर अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम का हाथ है, ये उनकी तरफ से कहा गया है। कैलाश विजयवर्गीय ने कहा है कि Nawab Malik के एनसीबी अधिकारी पर जो आरोप लगाए गए हैं वो ये साफ तौर पर बताते हैं कि Maharashtra में केंद्र सरकार का कोई ईमानदार ऑफिसर काम नहीं कर सकता है। दाऊद इब्राहिम हमारे देश में नहीं है, लेकिन उसका प्रभाव Maharashtra सरकार के मंत्रियों पर है। ये बड़ा बयान उनकी तरफ से दिया गया है। क्योंकि इस पूरे मामले में आपको बता दें, लगातार ये इंटरनेशनल ड्रग कनेक्शन जो है इसकी बात सामने आ रही है। आर्यन खान के मोबाइल फोन से एनसीबी को जो चैट हाथ लगी है वो ये दावा कर रही है कि इंटरनेशनल ड्रग सिंडिकेट के साथ आर्यन खान के लिंक हैं और ये लिंक ही एनसीबी फिलहाल खंगाल रही है। और यही वजह है कि आपको बता दें, एनसीबी ये कोर्ट में कह चुकी है कि दरअसल आर्यन खान के इसी कनेक्शन को खंगालने के लिए उन्हें विदेश मंत्रालय की जरूरत है, चूंकि इंटरनेशनल लिंक पाए गए हैं, विदेशी ड्रग पैडलर को गिरफ्तार किया गया है। क्या ये कनेक्शन दाऊद इब्राहिम तक पहुंचते हैं?
ये बड़ा सवाल है जो लगातार इस पूरे केस में उठ रहा है, लेकिन एनसीबी इस कनेक्शन को खंगालने में जुटी हुई है। आ, मुश्किलें आर्यन खान की लगातार बढ़ रही हैं और जितनी मुश्किल में आर्यन खान फंसते जा रहे हैं उतनी ही छटपटाहट Nawab Malik की बढ़ रही है। लेकिन फिलहाल sameer wankhede का परिवार सामने है, जो आरोप लगाए जा रहे हैं उस पर जवाब दिया जा रहा है। उन्होंने कहा है कि सच क्या है ये लगातार परिवार की ओर से बताया जा रहा है, लेकिन sameer wankhede की मां मुस्लिम थी लेकिन उनके पिता हिंदू हैं, हिंदू थे, ये उनकी तरफ से कहा जा रहा है। तो फिर sameer wankhede मुस्लिम कैसे हुए, ये सवाल उनके पिता की ओर से भी किया गया है। तो फिलहाल यही Nawab Malik का फर्जीवाड़ा है जो कहीं ना कहीं उन्हें दलदल में धकेल रहा है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।